हेलो दोस्तों, अगर आप YouTube short का यूज करते हो, YouTube short पर वीडियो बनाते हो, आप अपने YouTube short को जो है मोनेटाइज भी कर सकते हैं, आप अपने YouTube short का थंबनेल भी चेंज कर सकते हैं, आप अपने YouTube short का वॉच टाइम भी काउंट करा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको कुछ सीखना पड़ेगा, तभी आप ये सब कर सकते हो। इस दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो में आपको सीखने को मिलेगा किस तरीके से आप अपना जो है YouTube short का वॉच टाइम को काउंट करा सकते हो, किस तरीके से आप उसका Thumbnail Change कर सकते हो, किस तरीके से आप अपने YouTube short को मोनेटाइज कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। अगर आप ऐसा वीडियो आगे भी देखना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को अभी से अभी लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए। तो चलिए फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही YouTube short का फीचर लॉन्च हुआ, टिकटॉक के जैसे ही बाद में जो है यूट्यूब का शॉर्ट फीचर लॉन्च हुआ, तो काफ़ी सारे यूजर्स जो है ना सीधे सीधे यूट्यूब पर आ गए, क्योंकि उनको पता था कि यूट्यूब ऐसा एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जहां पर हमारी वीडियो जल्दी रैंक कर सकती है। दोस्तों ऐसा ही हो रहा है, यहाँ पर आपकी वीडियो को बहुत ज़्यादा ट्रैफिक मिलता है। जो आपकी डायरेक्टली वीडियो अपलोड करते हो यूट्यूब पर, उन पर जो है इतना व्यूज़ नहीं आता है जितना आप youtube shorts से व्यूज़ ले लेते हो। अब ऐसे में दोस्तों काफ़ी सारे लोग directly only YouTube short use कर रहे हैं। कुछ लोग जो बड़े क्रिएटर्स हैं वो भी जो है अपने वीडियो के साथ साथ YouTube short बना रहे हैं और उनको मोनेटाइज भी कर रहे हैं। अब दोस्तों वो मोनेटाइज कैसे कर रहे हैं, देखिए दोस्तों, जब आप यूट्यूब में स्वाइप अप करके जो youtube short की वीडियो देखते हो तो वहाँ पर आप देखोगे कोई भी ऐड शो नहीं करता है, तो वहाँ पर आपकी जो वीडियो मोनेटाइज होती है उससे कोई भी आपको बेनिफिट नहीं होगा। लेकिन दोस्तों आपने उस वीडियो पर कोई टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन यूज किया है और उस चीज़ को सर्च करके आपकी वीडियो पर कोई यूजर्स आता है, तो जैसे डायरेक्टली आपकी और वीडियो प्ले होती हैं उस तरीके से अगर आपकी वीडियो प्ले करके कोई देखता है तो समझ लीजिए कि आपकी वीडियो पर ऐड आएगा, अगर आपने वीडियो को मोनेटाइज करके रखा है। अब दोस्तों आपको उसको मोनेटाइज कैसे करना है, देखिए सीधे सीधे आप पहले YouTube short को बना लीजिए अपने YouTube के कैमरे से। दोस्तों इसमें हम एक चीज़ और बता देते हैं कि कॉपीराइट आता है या फिर नहीं आता है। देखिए दोस्तों, अगर आप कोई अलग से सॉन्ग यूज करते हो तो आपका कॉपीराइट इसमें आ जाएगा, क्योंकि मैंने इसको यूज किया था, मुझे पता है कि कॉपीराइट आ गया था। लेकिन दोस्तों जो यूट्यूब के जो शॉर्ट में ऑलरेडी जो यहाँ पर म्यूजिक ऐड किए गए हैं, इन म्यूजिक को अगर आप यूज करोगे तो आपको Copyright claim नहीं आएगा। तो ऐसे में आप इन म्यूजिक को यूज करके आप अच्छा खासा एक अपना वीडियो बना सकते हो। अब उसको आपको मोनेटाइज कैसे करना है, आपको उसका Thumbnail Change कैसे करना है, इसके लिए जानने के लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जो यूट्यूब का है, जिसका नाम है बाईटी स्टूडियो। आपके पास होगा ऑलरेडी अगर आप एक यूट्यूबर हो तो सीधे सीधे आप इस जो है एप्लीकेशन में जाओगे और उस वीडियो को ओपन करोगे जिस वीडियो को जो है आपने YouTube short के माध्यम से रिकॉर्ड किया या फिर अपलोड किया। अब सीधे सीधे उस वीडियो को एडिट करोगे पेंसिल के निशान पर क्लिक करके, तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपको monetization का ऑप्शन भी नज़र आ जाता है। monetization आप यहाँ से ऑन कर सकते हो और monetization फटाफट से ऑन कर दीजिए। अब थंबनेल की बात आती है तो यहाँ पर आप देख रहे हो ऊपर पेंसिल का निशान है, आप यहाँ से थंबनेल भी चेंज कर सकते हो, मतलब सारा कुछ कर सकते हो।
अब इतना सब कुछ कर लीजिए, थंबनेल आप किसी भी एप्लीकेशन से बना लीजिए और यहाँ पर अपलोड कर दीजिए, वीडियो को मोनेटाइज भी कर दीजिए। अब यहाँ पर हम बात आती है, इसमें आप टैग भी यूज कर सकते हो। नीचे आप देख रहे हो टैग का ऑप्शन भी खुल गया है, आप यहाँ से यूज कर सकते हो। अब आपकी वीडियो का जो है Watch time Count की बात रह जाती है। देखिए दोस्तों, जब आपकी वीडियो आप बाकी और वीडियो की तरह सर्च करके अगर यूट्यूब से देखी जाती है तो आप जो है वहाँ पर अपना वॉच टाइम भी काउंट हो सकता है आपका। इस चीज़ को कंफर्म नहीं है Watch time Count होगा। तो अब हम बात करते हैं, अगर हमारी youtube short में डायरेक्टली स्वाइप अप करके वीडियो देखी जाती है तो यहाँ पर उस वीडियो का Watch time Count नहीं होगा। और यहाँ पर monetization का भी कुछ ऐसा ही है कि आप जो है स्वाइप अप करके वीडियो देखते हो तो वहाँ पर कोई भी एड्स नहीं आते हैं, आपके monetization का कोई बेनिफिट नहीं है। लेकिन जब सर्च करके आपकी वीडियो को देखा जाता है तो वहाँ पर आपकी वीडियो पर ऐड आता है और आप उससे जो है इनकम भी जनरेट कर सकते हो। तो इस वीडियो में काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई। यहाँ पर youtube short का कॉपीराइट, youtube short का थंबनेल, youtube short का जो है वॉच टाइम, youtube short का monetization, तो यहाँ काफ़ी चीज़ें जो है इस वीडियो में सॉल्व हो गई। अगर आप ऐसा वीडियो आगे भी देखना पसंद करते हो तो इस वीडियो को अभी से भी लाइक करके जाना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे थे तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए। हम मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।